नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SIKSHA CITY के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम लेखपाल भर्ती परीक्षा के लिए 25 सामान्य ज्ञान के जो इम्पोर्टेंट प्रश्न हो सकते हैं उन सभी को हम कवर करेंगे। दोस्तों, ये जो सब ये जो 25 प्रश्न आप तक पहुंचाएँगे, ये 25 प्रश्न प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे बेस्ड है, यानी कि पिछले वर्ष में जितनी भी लेखपाल की परीक्षाएँ हुई हैं उन सभी परीक्षाओं में ये 25 प्रश्न सामान्य ज्ञान के पूछे गए हैं। तो इन 25 प्रश्नों का बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, केंद्र सरकार के विकास व्यय में किसको शामिल नहीं किया जाता है? काफ़ी अच्छा प्रश्न है। तो केंद्र सरकार के विकास व्यय में किसको सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो रक्षा व्यय को, यानी कि डिफेंस पे जो एक्सपेंडिचर होता है उसको केंद्र सरकार के विकास व्यय में शामिल नहीं किया जाता है। बाकी तीनों जो हो गए, सामाजिक एवं सामुदायिक सेवाओं पर व्यय, राज्यों के लिए अनुदान और आर्थिक सेवाओं पर व्यय जो है केंद्र सरकार के विकास व्यय में शामिल किए जाते हैं, परंतु रक्षा व्यय को शामिल नहीं किया जाता है। तो आप इसे याद रखिएगा। यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन भी देख रहे हैं, केंद्र सरकार के समस्त व्यय को योजनागत व्यय और गैर योजनागत व्यय में बांटा जा सकता है, जिन्हें क्रमशः विकासात्मक व्यय और गैर विकासात्मक व्यय भी कहा जाता है। गैर विकासात्मक व्यय क्या क्या होते हैं? जैसे रक्षा व्यय, सब्सिडी, ब्याज, पेंशन भुगतान, ये सभी जो व्यय होते हैं ये गैर विकासात्मक व्यय होते हैं, तो इन्हें भी आप ध्यान से देख लीजिएगा। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न आपका है, हमारे रुधिर में ऑक्सीजन का परिवहन एक प्रोटीन द्वारा किया जाता है, उसका क्या नाम है? तो हमारे ब्लड में ऑक्सीजन का जो परिवहन है वो किसके द्वारा किया जाता है? तो हीमोग्लोबिन के द्वारा। हीमोग्लोबिन की उपस्थिति के कारण ही हमारे रक्त का जो रंग होता है वह लाल होता है, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। हीमोग्लोबिन की उपस्थिति के कारण ही हमारे रक्त का जो रंग होता है वह लाल होता है। अगला है, यहाँ पे आप देख रहे हैं हीमोग्लोबिन में अधिकतर प्रोटीन होता है और ये जो प्रोटीन होते हैं एमिनो एसिड की श्रृंखला से बने होते हैं। अगला प्रश्न आपका है, अंतर्राष्ट्रीय गमन यानी कि माइग्रेशन क्या होता है? तो अंतर्राष्ट्रीय गमन क्या होता है? देश के बीच में लोगों का संचलन, यानी कि एक देश से दूसरे देश के बीच में जो लोगों का संचलन होता है उसको हम कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय गमन यानी कि माइग्रेशन। जब एक देश से दूसरे देश में व्यक्ति जाते हैं तो उसको कहा जाता है माइग्रेशन। यहाँ पे आप देख रहे हैं एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र की ओर जनसंख्या का संचलन प्रवासन या माइग्रेशन कहलाता है, और यही संचलन जब एक देश से दूसरे देश को होता है तो अंतर्राष्ट्रीय गमन यानी कि माइग्रेशन इसको कहा जाता है।
अगला प्रश्न है, सॉफ्ट बैंक और फॉक्सकॉन टेक्नोलॉजी ने एक संयुक्त उपक्रम एसबीजी, ये उस समय के करंट अफेयर्स का प्रश्न उतना आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है तो इसे आप ध्यान मत दीजिएगा। अगला प्रश्न है, नेपाल भूकंप त्रासदी के दौरान भारत सरकार के द्वारा संचालित किए गए बचाव कार्यों यानी कि रेस्क्यू ऑपरेशन को कौन नाम, कौन सा नाम दिया गया? ये भी उस समय के करंट अफेयर्स का प्रश्न है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। एक ऑपरेशन वनीला चलाया गया था, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, इसी इसी तरह का है। तो मेडागास्कर में एक तूफान आया था, तो उसके लिए हमारी जो इंडियन नेवी है उसने ऑपरेशन वनीला चलाया था, तो आप इसे याद रख सकते हैं। तो ऑपरेशन वनीला जो है यह चलाया गया था कहाँ पे? तो मेडागास्कर, मेडागास्कर में जो तूफान आया था तो उसमें बचाव के लिए जो हमारी इंडियन नेवी है उसने ऑपरेशन वनीला चलाया था। तथा इस ऑपरेशन वनीला में कौन सा जहाज़ भेजा गया था? तो जहाज़ भेजा गया था कौन सा? तो इस जहाज़ का नाम है ऐरावत, आईएनएस ऐरावत गया था इस ऑपरेशन वनीला में, तो आप इसे याद रखिएगा। इसके साथ ही एक ऑपरेशन समुद्र सेतु भी चलाया गया था, इसे भी आप याद रख सकते हैं। इसी के तर्ज पे है, एक करंट अफेयर्स का प्रश्न जो आपके एग्जाम में पूछा सकता है। तो ऑपरेशन जो समुद्र सेतु है यह चलाया गया था विदेशों में फंसे हुए भारतीयों को वापस लाने के लिए, तो ऑपरेशन का नाम दिया गया था समुद्र सेतु, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न है, लोकसभा चुनाव के लिए उम्मीदवार बनने की न्यूनतम आयु सीमा कितनी होती है? तो लोकसभा उम्मीदवार बनने के लिए न्यूनतम जो आयु सीमा है वो 25 वर्ष रखी गई है और राज्यसभा के लिए 30 वर्ष है, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। लोकसभा के लिए 25 वर्ष है और राज्यसभा के लिए 30 वर्ष रखी गई है आयु सीमा, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। इसके बाद लोकसभा में टोटल कितने मेंबर हैं आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो लोकसभा में टोटल मैक्सिमम मेंबर की मैं बात कर रहा हूँ पे, तो टोटल मैक्सिमम मेंबर लोकसभा में हो सकते हैं पाँच सौ बावन और वर्तमान में कितने मेंबर हैं? तो 545 सीटों पे वर्तमान में चुनाव होता है लोकसभा की, इससे आप ध्यान दीजिएगा। मैक्सिमम मेंबर लोकसभा में पाँच सौ बावन हो सकते हैं, परंतु वर्तमान टाइम में लोकसभा में 545 सीटों पर मतदान किया जाता है, तो आप इसे याद रखिएगा। एक चीज़ और आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है, लोकसभा सीट या, या उत्तर प्रदेश लेखपाल की परीक्षा पर आधारित वीडियो है, तो लोकसभा सीट उत्तर प्रदेश की पूछी जा सकती है। तो लोकसभा सीट जो है उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है 80, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक लोकसभा सीट कितनी है? तो 80 है। और प्रेजेंट टाइम में लोकसभा स्पीकर कौन है? तो ओम बिरला जो है लोकसभा स्पीकर है, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। अगला है, 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया गया था किसके द्वारा?
तो 16 अगस्त 1946 को जो प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस है यह मनाया गया था मुस्लिम लीग के द्वारा, यानी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। मुस्लिम लीग के द्वारा जो है 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाया गया था, तो आप इसे याद रखिए। अगला प्रश्न है, चौरी चौरा हत्याकांड यानी चौरी चौरा की जो घटना यह कब हुई थी? तो 5 फरवरी 1922 को जो है चौरी चौरा की घटना हुई थी। कहाँ पे? तो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में चौरी चौरा नामक स्थान था, यहीं पे यह घटना घटित हुई थी। तो आप ध्यान दीजिएगा, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर के चौरी चौरा नामक जगह पर यह घटना घटित हुई थी। तो इसी घटना को नाम दिया गया था चौरी चौरा घटना, तथा यह 5 फरवरी 1922 को घटित हुई थी। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन भी आप पढ़ सकते हैं, तो यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन देख रहे हैं, 5 फरवरी 1922 को उत्तर प्रदेश के चौरी चौरा नामक स्थान पर पुलिस ने बगैर किसी पूर्व सूचना के प्रदर्शन कर रही भीड़ पर गोली चला दी, जिससे लोगों ने गुस्से में आकर भीड़ ने जो थी उस समय प्रदर्शन कर रही थी, उसने पुलिस स्टेशन पर दावा धावा बोल दिया था और उस पुलिस स्टेशन में आग लगा दी गई थी, जिसके कारण जो है 22 पुलिसकर्मी माने मारे गए थे। इसी घटना को चौरी चौरा घटना के नाम से जाना जाता है तथा यह जो चौरी चौरा नामक जगह है उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से सबसे अधिक ऋण विद्युतीय तत्व कौन सा है? तो निम्नलिखित में से सबसे अधिक जो ऋण विद्युतीय तत्व है इसमें से वो है फ्लूओरिन, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। जो फ्लूओरिन है यह इसमें से सबसे अधिक ऋण विद्युतीय तत्व है, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। किस देश में कोपा अमेरिका 2015 वर्ल्ड कप मतलब जीता कब? तो यह भी उस समय का करंट अफेयर्स का प्रश्न है, उतना रिलेवेंट आपके लिए नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन कैबिनेट स्तर का होता है, यानी कैबिनेट स्तर का इसमें से कौन होता है? तो विपक्ष का नेता जो होता है वह कैबिनेट स्तर का होता है, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। और प्रेजेंट टाइम में हमारे आरबीआई के गवर्नर कौन है? तो शक्तिकांत दास जो हैं हमारे प्रेजेंट टाइम में आरबीआई के गवर्नर हैं, तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। इसके बाद हमारे जो महालेखा परीक्षक कौन है? तो हमारे जो महालेखा परीक्षक वो हैं राजीव महर्षि हैं। कौन है? तो राजीव महर्षि हमारे प्रेजेंट टाइम में कैग अधिकारी हैं। और हमारे महान्यायवादी कौन प्रेजेंट टाइम में है, यानी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, तो के के वेणुगोपाल कौन है? तो के के वेणुगोपाल जो हैं ये हमारे अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया है। अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया होता कौन है? भारत का महान्यायवादी होता कौन है? तो भारत सरकार का सर्वोच्च कानून अधिकारी होता है भारत का महान्यायवादी, जिसको अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कहा जाता है, तथा प्रेजेंट टाइम में के के वेणुगोपाल हमारे अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया हैं। अगला प्रश्न हमारा है, प्रायद्वीपीय भारत का दक्षिणी छोर कन्याकुमारी कहाँ स्थित है?
तो कन्याकुमारी आपको मिलेगा कहाँ पे? भूमध्य रेखा के उत्तर में। तो आप इसे याद रखिएगा, जो कन्याकुमारी है यह हमारे देश का मतलब मुख्य भूमि का सबसे दक्षिणतम बिंदु है। तो आप ये यहाँ पे याद रखिए, मुख्य भूमि की यहाँ पे बात हो रही है, मतलब मुख्य भूमि यानी कि मेन लैंड की अगर बात की जाए तो सबसे दक्षिणतम बिंदु हमारा होता है कन्याकुमारी। अगर मेन लैंड को छोड़ दिया जाए तो हमारा सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन कहलाता है? तो इंदिरा पॉइंट, जिसको हम पिग्मेलियन पॉइंट कहते हैं। अगर मेन लैंड की बात ना हो तो हमारा सबसे दक्षिणतम बिंदु होता है इंदिरा पॉइंट, जो कि ग्रेट निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। अगर मेन लैंड की बात हो तो हमारा सबसे दक्षिणतम बिंदु हो जाता है कन्याकुमारी। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, वह कौन सा स्थान है जहां पर अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर की मृत्यु हुई थी? तो रंगून में बहादुर शाह जफर की मृत्यु हुई थी। तो आप इसे याद देखिएगा, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। बहादुर शाह जफर जो थे अं-, अंतिम मुगल सम्राट थे, इनकी मृत्यु जो हो गई थी रंगून में हुई थी। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो नमक कर के विरुद्ध यह आंदोलन चलाया गया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन, इसकी जो शुरुआत थी वह डांडी से की गई थी 12 मार्च 1930 को महात्मा गांधी के द्वारा। अगला प्रश्न है, भारत की उच्चतम वा-, वार्षिक वर्षा का दर्ज मतलब वार्षिक वर्षा कहाँ पे होती है? तो मेघालय में एक जगह है मासिनराम, यहाँ पे भारत में सबसे अधिक वर्षा दर्ज की जाती है। तो मेघालय में एक स्थान है मासिनराम। अगला प्रश्न हमारा है, एनपीपी का पूरा नाम क्या है? तो एनपीपी का मतलब क्या होता है? नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी, इसका पूरा नाम है। यहाँ पे इसका डिस्क्रिप्शन भी आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष किसे बनाया गया है? यहाँ पे आईसीसी की बात हो रही है। तो ये उस समय के करंट अफेयर्स का प्रश्न है। तो मैं आपको बताया था इस समय के करंट अफेयर्स से रिलेटेड आईसीसी के कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स। सबसे पहला आईसीसी 2019 का वर्ल्ड कप किसने जीता, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इंग्लैंड में यह वर्ल्ड कप हुआ था, इंग्लैंड और वेल्स में, और जीता था इंग्लैंड ने इस वर्ल्ड कप को आईसीसी 2019 का किसको हरा के फाइनल में? तो न्यूजीलैंड को फाइनल में हराकर इंग्लैंड ने 2019 का आईसीसी वर्ल्ड कप जीत लिया था। तथा 2023 का आईसीसी वर्ल्ड कप कहाँ पे होगा? तो भारत में इसका आयोजन किया जाएगा। आईसीसी के चेयरमैन कौन है? तो प्रेजेंट टाइम में आईसीसी के चेयरमैन का पद खाली है, क्योंकि इससे पहले जो शशांक मनोहर थे, शशांक मनोहर इसके क्या थे? चेयरमैन थे, परंतु शशांक मनोहर ने आईसीसी के पद से इस्तीफा दे दिया है। तो प्रेजेंट टाइम में आईसीसी का जो पद है वह खाली है, तो आप इसे याद रखिएगा। तथा आईसीसी के सीईओ कौन है? तो मनु साहनी। मनु साहनी जो है आईसीसी के सीईओ हैं, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। आईसीसी के स्थापना मतलब आईसीसी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो आईसीसी का आपका हेडक्वार्टर मिलेगा कहाँ पे? दुबई में। कहाँ? दुबई में आईसीसी का प्रेजेंट टाइम में हेडक्वार्टर है। अगला प्रश्न हमारा है, जून 2015, ये भी उस समय के करंट अफेयर्स का प्रश्न उतना रिलेवेंट आपके लिए नहीं है। अगला है, आच्छादन यानी कि अनावरण पर किसी पदार्थ का वायु से नमी का अवशोषण करने के गुण को क्या कहा जाता है? तो आच्छादन यानी कि अनावरण पर किसी पदार्थ का वायु से नमी को अवशोषित करने का जो गुण है उसको प्रस्वेदन कहा जाता है, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, प्रस्वेदन। दालें किसका अच्छा स्रोत होती है? मतलब जो पल्स होती हैं, जो दालें होती हैं, निम्नलिखित में से किसका अच्छा स्रोत होता है? प्रोटीन का, सबको पता है आंसर इसका। अगला है, मथुरा, डिगबोई और पानीपत में परिष्करण शालाएं किसके लिए स्थापित की गई हैं? तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा जो है मथुरा, डिगबोई और पानीपत में जो है परिष्करण शालाएं स्थापित की गई हैं। तो आप इसे देखिएगा इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसको संविधान की आत्मा के रूप में जाना जाता है? तो प्रस्तावना यानी कि प्रियम्बल ऑफ इंडिया जो हमारा है यह संविधान की आत्मा के रूप में जाना जाता है, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, बस यह आज का लास्ट प्रश्न था किसका? तो सामान्य ज्ञान का, किससे रिलेटेड? तो लेखपाल भर्ती परीक्षा से रिलेटेड। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.